हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं विकास और मैं आप सभी का Knowledgebeem यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम आइडियम एंड फ्रेज का सेकेंड पार्ट देखेंगे। जैसा कि पार्ट वन में मैंने आपको important 20 idiom and phrase बताया था जो कि Board Exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो में हम 21 से लेकर 40 तक जो भी important idiom and phrase हैं उनको देखेंगे। यदि आप अभी तक पार्ट वन को वॉच नहीं किए हैं तो आई बटन पर क्लिक करके आप पहले आइडियम एंड फ्रेज टॉपिक का पार्ट वन वॉच कर लें, उसके बाद यह सेकेंड पार्ट देखेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। तो चलिए बगैर समय वेस्ट किए आइडियम एंड फ्रेज टॉपिक का हम लोग सेकेंड पार्ट देख लेते हैं और समझ लेते हैं।
तो स्टूडेंट्स, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर मैंने लिखा है Class 12 और उसके नीचे लिखा है idioms and phrases अर्थात मुहावरे तथा वाक्यांश। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने एक से लेकर बीस तक जो भी important idiom and phrases थे उनको हमने देखा था। तो आज के इस सेकेंड पार्ट में हम लोग 21 से लेकर 40 तक जो भी important idiom and phrase है उनको देखेंगे। और एक चीज़ याद रखिएगा कि इन सारे आइडियम एंड phrases को अच्छे से लर्न कर लीजिएगा क्योंकि अब प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं, तो इस वजह से यह Board Exam की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिखा है पहला फूल्स पैराडाइज अर्थात मूर्खतापूर्ण अभिलाषा। तो इस तरह से हमको वाक्य में यूज करना है। The students who think that they can pass the examination without working hard live in a fool paradise, अर्थात वे विद्यार्थी जो सोचते हैं कि वे बगैर कठिन परिश्रम किए परीक्षा को पास कर सकते हैं, live in a fool's paradise, एक मूर्खतापूर्ण अभिलाषा में रहते हैं। इसके बाद अगला है फाइट साई ऑफ, जिसका हिंदी अर्थ होता है बचना। यह बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका यूज इस तरह से है, रवि फाइट साई ऑफ, रवि बचता है टेलिंग मी, मुझे बताने से, his problems, अपनी समस्याओं को, अर्थात रवि मुझे अपनी समस्याओं को बताने से बचता है। इसके बाद अगला जो आइडियम एंड फ्रेज है वह है गेट राइड ऑफ, जिसका हिंदी अर्थ होता है छुटकारा पाना। तो यह आइडियम एंड फ्रेज काफ़ी बार प्रीवियस ईयर्स में पूछा जा चुका है, इस वजह से आप इसे अच्छे से लर्न कर लीजिए। तो इसका यूज है I want to get rid of my job, मैं अपनी जॉब से छुटकारा पाना चाहता हूँ। अगला है ग्रीस द पाम, जिसका हिंदी अर्थ है रिश्वत देना। इसका यूज है if you grease the palm of the clerk, यदि तुम क्लर्क को रिश्वत देते हो, your pension will be sanctioned, तो तुम्हारे पेंशन को स्वीकार कर लिया जाएगा। इसके बाद अगला जो आइडियम एंड फ्रेज है वह है हार्ड नट टू क्रैक, जिसका हिंदी अर्थ होता है कठिन कार्य। इसका यूज है the solution of the Kashmir problem, यानी कश्मीर की समस्या का हल is a hard nut to crack, एक कठिन कार्य है, यानी कश्मीर की समस्या का हल एक कठिन कार्य है। इसके बाद अगला जो है वह है you and cry, जिसका हिंदी अर्थ होता है शोरगुल। इसका यूज है they raised a hue and cry, अर्थात वे एक शोरगुल उठाएँ या उत्पन्न किए, when they saw the terrorist, जब वे आतंकवादियों को देखे, इन the house मतलब घर में, यानी जब वे घर में आतंकवादियों को देखें तो वे शोरगुल उत्पन्न किए।
इसके बाद अगला जो आइडियम एंड फ्रेज है वह है हरक्यूलियन टास्क, जिसका हिंदी अर्थ होता है अत्यंत कठिन कार्य। इसका यूज है an ascent to Mount Everest, अर्थात माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई इज अ हरक्यूलियन टास्क, एक कठिन कार्य है या एक अत्यंत कठिन कार्य है। इसके बाद अगला है आउट ऑफ सॉर्ट्स, जिसका हिंदी अर्थ होता है अस्वस्थ होना। इसका यूज है he did not go to the office, वह कार्यालय को नहीं गया, बिकॉज क्योंकि he was feeling out of sorts, क्योंकि वह अस्वस्थ महसूस कर रहा था। इसके बाद अगला आइडियम एंड फ्रेज है स्टूडेंट्स पॉइंट ब्लैंक, जिसका हिंदी अर्थ होता है साफ साफ। योर सन रिफ्यूज्ड, तुम्हारा पुत्र इनकार कर दिया। पॉइंट ब्लैंक साफ साफ, टू हेल्प मी, मेरी मदद करने, यानी तुम्हारा पुत्र मेरी मदद करने से साफ साफ इनकार कर दिया। इसके बाद है पॉकेट एन इंसल्ट, अर्थात अपमान सहन करना। इसका यूज है few can pocket an insult before friends, यानी फ्यू मतलब कुछ, कैन पॉकेट एन इंसल्ट एक अपमान को सहन कर सकते हैं, बिफोर फ्रेंड मित्र के समक्ष या मित्र के सामने, यानी कुछ मित्र के सामने अपमान को सहन कर सकते हैं। इसके बाद अगला है रेड लेटर डे, जिसका हिंदी अर्थ होता है महत्वपूर्ण दिन। यह बहुत इंपॉर्टेंट है। The fifteenth August 1947 is a red letter day in the history of India, अर्थात 15 अगस्त 1947 भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण दिन है। अगला है टू एंड फ्रो, जिसका हिंदी अर्थ होता है इधर उधर। The policeman was walking to and fro in the street at night, अर्थात पुलिस व्यक्ति रात्रि में सड़क में इधर उधर टहल रहा था या चल फिर रहा था। इसके बाद है टेक टू द हिल्स, जिसका हिंदी अर्थ होता है भाग जाना। The thieves had taken to the hills, अर्थात चोर भाग गए before the police came, police के आने से पहले, यानी चोर भाग चुके थे पुलिस के आने से पहले। इसके बाद अगला है वाइल्ड गोज चेस, जिसका हिंदी अर्थ होता है निसफल प्रयास। Ravi made a wild goose chase to go to Mumbai, यानी रवि मुंबई जाने के लिए एक निसफल प्रयास किया। इसके बाद अगला जो आइडियम एंड फ्रेज है वह है, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी अच्छे से आप माइंड कर लीजिएगा। वाइट एलिफेंट, जिसका हिंदी अर्थ होता है बहुत खर्चीला लेकिन कम महत्व का। इसका यूज है a car is a white elephant for a middle class family, अर्थात एक कार एक मध्यवर-, मध्यवर्गीय परिवार के लिए एक बहुत खर्चीला लेकिन कम महत्व का है, यानी एक कार एक मध्यवर्गीय परिवार के लिए बहुत खर्चीला लेकिन कम महत्व का है। अगला है विन लॉरल्स, जिसका हिंदी अर्थ होता है सम्मान प्राप्त करना। तो Nehru won laurels in his peace effort, अर्थात नेहरू ने अपने शांति के प्रयास में ओन लॉरल्स अर्थात सम्मान प्राप्त किया, यानी Nehru won laurels in his peace efforts, यानी नेहरू ने अपने शांति के प्रयास में सम्मान प्राप्त किया। इसके बाद अगला है स्क्वायर डील, जिसका हिंदी अर्थ होता है अच्छा व्यवहार। We can not hope for a square deal from a dishonest man. We can not hope, हम लोग आशा नहीं कर सकते, फॉर अ स्क्वायर डील, एक अच्छे व्यवहार का, फ्रॉम अ डिसऑनेस्ट मैन, एक बेईमान व्यक्ति से, यानी एक बेईमान व्यक्ति से हम लोग एक अच्छे व्यवहार के लिए आशा नहीं कर सकते। इसके बाद अगला है पॉकेट एन इंसल्ट, जिसका हिंदी अर्थ होता है अपमान सहन करना। इसका यूज है no one can put such an insult, यानी कोई भी ऐसे अपमान को सहन नहीं कर सकता। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला आइडियम एंड फ्रेज है अप्स एंड डाउन्स, जिसका हिंदी अर्थ होता है उतार चढ़ाव। I have seen many you many ups and downs in my life, मैंने अपने जीवन में बहुत सारे उतार और चढ़ाव देखे हैं। अगला है थ्रो कोल्ड वाटर अपान, जिसका हिंदी अर्थ होता है हतोत्साहित करना। इसका यूज है the failure in the examination, परीक्षा में असफल होना, threw cold water upon Ravi, Ravi को हतोत्साहित कर दिया, यानी परीक्षा में फेल होना, रवि को हतोत्साहित कर दिया। तो स्टूडेंट्स यह थे 20 important idioms and phrase जिससे कि हमने पार्ट सेकेंड में देखा। इससे पहले हम लोग पार्ट वन में 20 आइडियम एंड फ्रेज सीख चुके थे। तो यहाँ पर जाते जाते एक आइडियम एंड फ्रेज आपके लिए है और आपको इसे अपने वाक्य में प्रयोग करना है और ताकि इसकी मीनिंग जो है वह स्पष्ट हो जाए। तो आइडियम एंड फ्रेज है ओपन आर्म्स, इसका आपको हिंदी अर्थ भी लिखना है, साथ ही वाक्य में प्रयोग करके अपने आंसर को कमेंट के माध्यम से सेंड कर देना है। तो आई होप आप लोग अपना आंसर जरूर भेजेंगे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।
तो स्टूडेंट्स यह था आइडियम एंड फ्रेज टॉपिक का second part. I hope second part के अंतर्गत जो भी मैंने आपको आइडियम एंड फ्रेज बताया आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और साथ ही साथ अगर आप Board Exam के लिए इंग्लिश की पूरी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को विजिट करके प्ले लिस्ट में चेक कीजिए, आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के वीडियो देखने को मिल जाएंगे और आसानी से आप पूरा वहां पर प्रिपरेशन अपना इंग्लिश का कर सकते हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को कीजिएगा लाइक और अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा जिनके लिए वीडियो यूजफुल हो सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.